kegel Exercise, इस एक्सरसाइज का नाम आपने कहाँ ना कहाँ तो सुना ही होगा। क्या होती है kegel Exercise, kegel exercise करने के क्या क्या फ़ायदे, क्या क्या बेनिफिट होते हैं, kegel Exercise को किस टाइप से करना चाहिए और किन किन लोगों को kegel Exercise करनी चाहिए, आज हम कंप्लीट डिटेल्स में इसी टॉपिक पर बात करेंगे। तो उससे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें। Hello everyone, this is doctor Gajendra Rao, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। kegel Exercise, kegel Exercise बहुत ही सिंपल एक एक्सरसाइज है जो काफ़ी पेशेंटों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल एक्सरसाइज है। एग्जाम्पल फॉर हम बात करें तो जिन लोगों को ईडी की प्रॉब्लम है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम है, जिनको लिंग में प्रॉपर तरीके से तनाव नहीं आता है, उन लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल देखी गई है। साथ ही जिन लोगों का स्पर्म काउंट लो है या सीमेन वॉल्यूम कम है, उन लोगों के लिए भी काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज में से एक एक्सरसाइज है। एंड साथ ही जिन लोगों को प्री मैच्योर एजुकेशन या शीघ्र पतन की समस्या है, उन लोगों के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल है। आप छः वीक तक आप रेगुलरली kegel Exercise को करते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर कि kegel Exercise को करें कैसे। तो मेरे पास काफ़ी पेशेंट आते हैं और उनसे पूछते हैं कि kegel Exercise करने का तरीका, तो वो इंटरनेट से सीख सीख कर आते हैं और उनसे पूछा जाता है तो उनका तरीका बिल्कुल ही गलत होता है kegel Exercise करने का। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि kegel Exercise को प्रॉपर तरीके से कैसे कर सकते हैं। kegel Exercise करने के बहुत सारे टाइप्स होते हैं और हम बेनिफिट की बात करें तो जो हमारे kegel Exercise को जो मेन इफेक्ट पड़ता है, जो हमारे पेल्विक एरिया की जो मसल्स है उन पर सबसे मोस्ट इफेक्ट पड़ता है kegel Exercise का। एग्जांपल फॉर हम बात करें तो जो हमारे एनल का एरिया हो गया, जो हमारे पेनिस या प्रोस्टेट ग्लैंड हो गई या यूरिनरी ब्लैडर हो गया, उस एरिया में सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है इसका। इसमें मोस्टली करना क्या होता है, जो हमारी मसल्स होती है उसको पहले तो हम कॉन्टैक्ट में लाते हैं और वहाँ पे होल्ड करते हैं और उसके बाद हम उसको रिलैक्स करते हैं, फिर वापस से हम होल्ड करते हैं उस एरिए को और फिर वापस से होल्ड करने के बाद उसको रिलैक्स करते हैं। एग्जाम्पल फॉर मैं आपको समझाऊं कि हमारा जो मल द्वार होता है, मान लीजिए हमें प्रेशर ज़्यादा लग रहा है और हमें मल नहीं निकालना है तो हम वहाँ पर मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मल नहीं निकले जिससे। उसी तरह इसमें भी जो होती है एक्सरसाइज में, उसमें भी कॉन्ट्रैक्ट करते हैं पहले, फिर उसको होल्ड करते हैं, होल्ड करने के बाद रिलैक्स करते हैं। इस एक्सरसाइज का यूज़ मोस्टली एक और जगह पे किया जाता है जो बहुत ही कॉमन है, जो कि पाइल्स के केसेस में देखी जाती है, जिसको बोलते हैं रेक्टल प्रोलैप्सिस की, मतलब कांच का बाहर आना। उस उस कंडीशन में भी डॉक्टर बोलते हैं कि आप वो kegel Exercise को अप्लाई करें, उससे मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती है और कांच आना बाहर बंद हो जाता है। एंड मेरा ओपिनियन आपसे यही रहेगा कि kegel Exercise काफ़ी बेनिफिशियल है, इसको अपने पर अप्लाई करें, रेगुलर बेसिस पे करें। धन्यवाद।